दोस्तों, क्या आप लोगों को पता है कि फरवरी 2023 से YouTube पे शॉर्ट वीडियो मोनेटाइज होने वाला है। आप YouTube पे शॉर्ट वीडियो डाल करके भी पैसे कमा सकते हैं। लेकिन सबसे बड़ी सवाल ये आती है कि क्या आपको ये पता है कि YouTube पे शॉर्ट वीडियो कैसे बनाते हैं? नहीं पता है तो आपको इस वीडियो को देखना चाहिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं आप लोग को सबसे आसान तरीका बताऊंगा शॉर्ट वीडियो बनाने का। तो आपको देखते रहना है। आपको क्या करना है शॉर्ट वीडियो बनाने के लिए, यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन करना है। उसके बाद यहाँ पे आप लोग को प्लस का आइकन देखने के लिए मिलता है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको क्रिएट अ शॉर्ट का ऑप्शन मिलता है पहला, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ऐसा इंटरफेस हो जाए, ओपन हो जाता है और यहाँ पे आप लोग का कैमरा ओपन हो गया है। अब यहाँ पे क्या करना है, आपको शॉर्ट वीडियो बनाना है। लेकिन अगर आप लोग इधर देखेंगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारा ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है। ऊपर आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है, इधर आप लोग को ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है, यहाँ पे ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है। तो इस वीडियो में इन सारे ऑप्शन के बारे में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि ये क्या है, इसको किस तरीके से यूज करना है और इनको यूज करके आप अच्छा शॉर्ट वीडियो कैसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे एक एक करके बात करते हैं। तो सबसे पहले अगर आप ऊपर देखते हैं तो यहाँ पे आपको ऐड साउंड का ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है। यानी अगर आप यहाँ पे लिपसिंग कोई भी सॉन्ग ऐड करना चाहते हो और उस पर लिपसिंग शॉर्ट वीडियो बनाना चाहते हो तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। और यहाँ पे जैसे क्लिक करेंगे तो आपको बहुत सारा यहाँ पे आपको सॉन्ग मिल जाता है और यहाँ से आप कोई भी सॉन्ग को ऐड कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे कोई भी सॉन्ग को ऐड करता हूँ। यहाँ पे एरो पे क्लिक करेंगे तो सॉन्ग इस तरीके से ऐड हो जाता है। अब अगर मैं यहाँ पे इस तरीके ये जो रेड बटन आ रहा है इस पे अगर मैं क्लिक करूंगा तो यहाँ पे सॉन्ग बजना स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन अभी यहाँ पे स्टार्ट नहीं करते हैं। सबसे पहले और भी जो ऑप्शन यहाँ पे आप लोगों को देखने के लिए मिल रहा है इसके बारे में बात करते हैं। तो दोस्तों अगर आप यहाँ पे पहला ऑप्शन देखेंगे, मैं आप लोग को दिखा रहा हूं, यहाँ पे आप लोग को ये जो पहला ऑप्शन देखने के लिए मिला है, अगर आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे फ्रंट कैमरा है, तो इस पे क्लिक करेंगे तो बैक कैमरा ओपन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे अगर आप लोग सेकंड ऑप्शन देखते हैं, इसमें वन एक्स लिखा हुआ है, तो चलिए इस पे क्लिक करता हूं। तो जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं zero point three X, zero point five X, फिर यहाँ पे one X, two X, three X. तो यहाँ पे ये है कि अगर आप स्लो मोशन वीडियो बनाना चाहते हैं तो आपको ये जीरो पॉइंट थ्री एक्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अगर आपको थोड़ा सा कम स्लो मोशन बनाना है तो इस पे क्लिक करना, नॉर्मल वीडियो इस पे। और अगर आपको फास्ट वीडियो बनाना, मतलब जो फनी टाइप का वीडियो होता है वो थोड़ा फास्ट होता है, तो यहाँ पे टू एक्स का ऑप्शन मिलता है और थ्री एक्स पे का अगर आप इस पे क्लिक करके वीडियो शूट करेंगे तो आपका वीडियो बहुत ज्यादा फनी हो जाता है। उसके बाद अगर आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं एक टाइमर का ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है। अगर आप इस पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे तीन सेकंड का टाइमर स्टार्ट कर सकते हैं, टेन सेकंड का और ट्वेंटी सेकंड का। तो इस पे क्लिक करके आप टाइमर लगा सकते हैं। तो ये तो बहुत ज्यादा यूजफुल नहीं है, तो चलिए मैं यहाँ पे इसको कट कर देता हूँ। अब दोस्तों मैं आप लोगों को बहुत इंपॉर्टेंट फीचर के बारे में बताता हूं। अगर आप यहां पे देखते हैं तो यहां पे देख सकते हैं एक आइकन देखने के लिए मिला प्रोफाइल किया जैसा। अगर आप इस पे क्लिक करते हैं तो यहां पे देख सकते हैं ग्रीन स्क्रीन इस तरीके से आ जाता है। मेरा यहाँ पे व्हाइट कलर का बैकग्राउंड है, लेकिन अगर आप यहाँ पे देख रहे होंगे स्क्रीन रिकॉर्डिंग में तो यहाँ पे मेरा ग्रीन स्क्रीन हो, आ चुका है मेरे बैकग्राउंड में। और अगर मैं यहाँ पे अपना ये बैकग्राउंड चेंज करना चाहूँ तो बहुत ही आसानी से कर सकता हूँ। क्या तो कैसे करना है, तो यहाँ पे देख सकते हैं नीचे आपकी गैलरी का जो भी फोटो है वो यहाँ पे सारा शो करता है। तो आप यहाँ पे कोई भी फोटो को सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैं आप लोग को दिखाता हूँ कि यहाँ पे मैंने एक फोटो क्लिक किया था, तो वो मैंने यहाँ पे जैसे उस पर क्लिक किया तो वही यहाँ पे आ चुका है। अगर मैं आप लोग को दिखाऊं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये इस तरीके से दिख रहा है। तो यहाँ पे आप अपना बैकग्राउंड भी चेंज कर सकते हैं शॉर्ट वीडियो के अंदर। तो चलिए मैं इसको नॉर्मल कर देता हूँ, इस पर क्लिक करके डन करना है, तो इस तरीके से आ जाता है। अब मान लीजिए अगर आप यहाँ पे एक आपको ये भी ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है, मैं आपको दिखाता हूँ, ये आप लोग को एक ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है। तो इसका मतलब क्या है, तो अभी आप यहाँ पे देखिए मेरा जो स्किन है वो थोड़ा सा यहाँ पे बहुत ज्यादा स्मूथ नहीं दिखाई दे रहा है, लेकिन अगर मैं इस पे क्लिक करता हूँ तो मेरा जो स्किन है वो बहुत ज्यादा स्मूथ हो जाता है। तो इससे आप यहाँ पे ब्यूटी जो होता है उसको आप यहाँ पे बढ़ा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको एक फिल्टर का ऑप्शन मिलता है। अगर आप, आप इस पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको बहुत सारा अलग-अलग कलर का आपको फिल्टर मिल जाता है। आप यहाँ पे कोई भी कलर को सेलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ से कम ज्यादा इसको एडजस्ट कर सकते हैं। तो इससे आपका जो वीडियो का क्वालिटी है वो और ज्यादा इनहेंस हो जाता है। तो चलिए मैं यहाँ पे फिल्टर भी यूज कर लेता हूँ। अब यहाँ पे अगर आप लोग ध्यान देंगे तो यहाँ पे आपको इस तरीके से एरो जैसा ऑप्शन मिल रहा है, तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एक लाइटिंग का ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है। अगर आप इस पे बाय डिफॉल्ट में उस पर क्लिक होता है, मतलब उस पर टिक नहीं होगा तो लाइट थोड़ा सा कम आता है, लेकिन आप इस पर क्लिक करके उस लाइटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके वीडियो का जो लाइट है वो थोड़ा सा बढ़ जाता है, इंक्रीज हो जाता है। इससे भी आपका वीडियो का क्वालिटी इंप्रूव हो होता है। तो अब यहाँ पे इस तरीके से आ चुका है, सारा कुछ आपने सेट कर लिया है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, वीडियो शूट करना स्टार्ट करना है। तो उसके लिए क्या करना है, ये जो आपको रेड बटन देखने के लिए मिल रहा है इस पर आपको लॉन्ग प्रेस करके रखना है। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले साउंड कम कर लेता हूँ। अब यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करके रखेंगे तो यहाँ पे वीडियो स्टार्ट हो चुका है शूट होना। अब यहाँ पे मैं जो भी बोल रहा हूँ वो यहाँ पे शूट हो रहा है। उसके बाद अगर मान लीजिए आपका यहाँ पे वीडियो शूट हो जाता है तो आपको इसको देना है। तो यहाँ पे मेरा वीडियो कंप्लीट हो गया है। अब आपको इसको अपलोड करना है तो यहाँ पे आपको एरो का ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है, टिक का, आपको इस पर क्लिक करना है। लेकिन मान लीजिए आपने यहाँ पे कैमरा से आपने पहले एक वीडियो शूट किया, उसको एडिट भी किया और गैलरी में आपने सेव करके रखा है, उसको अगर आप अपलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है गैलरी का, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आप गैलरी आपका यहाँ पे ओपन हो जाता है। यहाँ से आप कोई भी अपना एक वीडियो को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए मैं, मुझे अभी यहाँ पे वीडियो सेलेक्ट नहीं करना, मैं इसको कट कर देता हूँ। अब यहाँ पे मान लीजिए मैंने ये जो वीडियो शूट किया इसको मुझे यूट्यूब पे अपलोड करना है। तो अपलोड करने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले तो ये जो आपको टिक का ऑप्शन मिल रहा है इस पर क्लिक करना है। जैसे आप लोग यहाँ पे क्लिक करते हैं तो आप लोग को ऐसा इंटरफेस देखने के लिए मिलता है और आपने जो वीडियो बनाया उसका यहाँ पे प्रीव्यू दिखाया जाता है कि आप यहाँ पे चेक कर लीजिए कि आपने किस तरीके से वीडियो बनाया है। अगर सारा सही होता है तो आप यहाँ पे नेक्स्ट प्रोसेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे कुछ आप लोग को ऑप्शन देखने के लिए मिला होगा, तो ये सारे ऑप्शन के बारे में भी मैं आप लोग को बता देता हूँ ताकि आपका, आपका कोई भी डाउट यहाँ पे ना रहे। तो सबसे पहला अगर आप लोग यहाँ पे ऑप्शन देखते हैं तो यहाँ पे आपको एडजस्ट का ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है। अगर आप इस पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे जो आपने गाना सेलेक्ट किया है उसको इस तरीके से आगे पीछे करके आप यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हैं। तो चलिए ये पहला ऑप्शन है। उसके बाद सेकंड में आपको यहाँ पे टेक्स्ट का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, इस पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे राहुल लिख लिख देता हूँ और ऊपर यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है तो इस पे क्लिक करके आप यहाँ पे फॉन्ट वगैरह भी चेंज कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको ये ऑप्शन मिलता है, इससे आप यहाँ पे बैकग्राउंड जो है इसको यहाँ पे चेंज कर सकते हैं।
और नीचे आपको कलर का ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ पे आप टेक्स्ट का कलर इस तरीके से यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। तो चलिए मैंने यहाँ पे सेट कर दिया है। अब यहाँ पे अगर आप ध्यान देंगे तो नीचे आपको एक और ऑप्शन मिलेगा टाइमलाइन का, मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं टाइमलाइन का ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है। तो अब इसका मतलब क्या होता है, तो आपको क्या करना है, इस पे क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे टाइमलाइन आपके वीडियो का स्टार्ट हो जाता है। अब यहाँ पे ये आपको ध्यान देना है कि ये जो मैंने टेक्स्ट ऐड किया है ये पूरा वीडियो में, वीडियो का जितना भी लेंथ है उसमें पूरा में ऐड करना है या फिर थोड़ा बहुत में। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, ये जो टेक्स्ट है इसको आप यहाँ पे कम ज्यादा करके डन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो इस तरीके से उसके बाद यहाँ पे आपको फिल्टर का भी ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, तो आप इस पे क्लिक करके यहाँ से भी फिल्टर यहाँ पे चेंज कर सकते हैं इस तरीके से। तो मुझे अभी चेंज नहीं करना है तो नॉर्मल रखता हूँ। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, ऊपर देख सकते हैं नेक्स्ट का जो बटन आप लोग को देखने के लिए मिल रहा है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका वीडियो इस तरीके से आ जाता है। तो यहाँ पे भी आप अगर ध्यान देंगे तो यहाँ पे भी आपको बहुत सारा ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है। तो ये सारे ऑप्शन के बारे में भी मैं आप लोग को बता देता हूँ। अगर आप ये सारे ऑप्शन के बारे में नहीं अभी समझेंगे अच्छे से तो आगे चल के आपको प्रॉब्लम होगी, बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। तो मैं आप लोग को बताता हूँ। सबसे पहले तो यहाँ पे आपको टाइटल लिखने के लिए बोल रहा है, तो आपको इस पर क्लिक करना और यहाँ पे आप जो भी टाइटल लिखना चाहते हैं तो मैं यहाँ पे शॉर्ट वीडियो लिख देता हूँ, शॉर्ट इस तरीके से मैंने यहाँ पे लिख दिया। तो आप यहाँ पे कोई भी टाइटल ऐड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपके चैनल का लोगो दिखाई दे रहा है कि आपका चैनल कौन सा है। और फिर यहाँ पे विजिबिलिटी का ऑप्शन मिलता है, आपको यहाँ पे क्लिक करके क्या करना है, पब्लिक का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, इस पर टिक कर देना है। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे अपलोड करेंगे आप अपना शॉर्ट वीडियो, तो आपका जो शॉर्ट वीडियो है वो पब्लिक हो जाएगा। उसके बाद अगर आप यहाँ पे नीचे ध्यान देंगे तो यहाँ पे आपको ऑडियंस का ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है, आपको इस पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको इसी पे टिक रहने देना है। अगर आप बाय डिफॉल्ट में इसमें टिक है तो आपको इसी में टिक करना सेकंड ऑप्शन में। उसके बाद नीचे भी आपको एक ऑप्शन मिलता है तो इस पर भी क्लिक करके देख लेना है कि यहाँ पे टिक है या फिर यहाँ पे। तो यहाँ सेकंड में टिक होना चाहिए, अगर ऊपर में टिक है तो उसको भी नीचे कर देना है। अब मैं इसको भी यहाँ से बैक कर देता हूँ। अब यहाँ पे अगर हम नीचे ध्यान देंगे, मैं आप लोग को दिखाता हूँ, यहाँ पे आपको कमेंट्स का ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है तो इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ जो भी आप यहाँ पे रखना चाहते हो ऑल में, इसमें या इसमें, कोई भी यहाँ कोई दिक्कत नहीं है इससे। अब इसको भी मैं बैक करता हूं। अब सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इस सेटिंग को आपको पूरे ध्यान से समझना है। अगर आप इसको समझेंगे नहीं तो फ्यूचर में चल करके आपके शॉर्ट वीडियो के साथ, आपकी चैनल के साथ और आपके साथ भी प्रॉब्लम हो सकती है। वो क्या, तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है ऐड पेड प्रमोशन लेवल। आपको क्या करना है, इस पे क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप लोग को दो ऑप्शन मिलता है। अब इसका मतलब क्या होता है इसके बारे में मैं आप लोग को बताता हूँ। तो अगर आप अपने शॉर्ट वीडियो में पेड प्रमोशन कर रहे हैं, यानी अगर आप कोई भी एप्लीकेशन के बारे में बता रहे हैं, वो कंपनी आपको पैसा दिया है और आप उस एप्लीकेशन के बारे में बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे आपको येस के ऑप्शन पे क्लिक करना है। और अगर आप पेड प्रमोशन नहीं कर रहे हैं तो आपको नो के ऑप्शन पे क्लिक करना है। ये जो आपको सेकंड ऑप्शन मिलता है इस पे। और अगर आप यहाँ पे मान लीजिए अगर आपने पेड प्रमोशन किया और इस पे अगर आप टिक नहीं करते हैं तो यहाँ पे इंडिया का एक नया रूल आया था कि अगर आप पेड प्रमोशन करते हैं और यहाँ पे पेड प्रमोशन का जो लेवल होता है उसको अगर आप अपने वीडियो के अंदर नहीं लगाते हैं तो उस पर लीगल एक्शन वगैरह भी हो सकता है।
इसलिए यहाँ पे अगर आप पेड प्रमोशन कर रहे हैं, पैसा लेकर के यहाँ पे प्रचार कर रहे हैं कोई एप्लीकेशन का, तो यहाँ पे आपको येस के ऑप्शन पे जरूर क्लिक कर लेना है। तो ये आपको पूरे ध्यान से आपको ये सेटिंग कर लेना है। तो मैंने यहाँ पे कुछ भी नहीं किया है तो नो के ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ पे इस तरीके से आ चुका है। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे अपलोड शॉर्ट का ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है, आपको इस पे क्लिक कर देना है। अब जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपका जो शॉर्ट वीडियो है वो यहाँ पे अपलोड होना शुरू हो चुका, अपलोड हो जाएगा। उसके बाद ऑटोमेटिक आपका जो वीडियो है वो पब्लिक भी हो जाएगा। तो इस तरीके से आप यूट्यूब पे शॉर्ट वीडियो बना करके उसको अपलोड कर सकते हैं। तो मैंने तो यहाँ पे आप लोग को सिर्फ ये बताया कि यूट्यूब पे शॉर्ट वीडियो किस तरीके से बनाया जाता है, वो मैंने आप लोग को सही तरीका बताया हुआ है। लेकिन यहाँ पे एक और सवाल आता है कि यूट्यूब पे शॉर्ट वीडियो अपलोड करने का सही तरीका क्या होता है। इसमें और भी बहुत सारा सेटिंग करना होता था, मतलब कि आपको हैशटैग वगैरह यूज करना होता था, जिससे क्या होता है कि आपके वीडियोस पे ज्यादा व्यूज आता है। अगर वो भी मैं इसी वीडियो के अंदर बताता हूँ तो ये वीडियो और भी ज्यादा लंबा हो जाता। इसलिए अगर आप जानना चाहते हैं कि यूट्यूब पे शॉर्ट वीडियो अपलोड करने का सही तरीका क्या है तो आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को आप पे सेलेक्ट कर लेना है, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा कि यूट्यूब पे कौन कौन सा अगर शॉर्ट वीडियो डाल रहे हैं तो कौन कौन सा हैशटैग यूज करना चाहिए, डिस्क्रिप्शन में आपको क्या लिखना चाहिए, टैग वगैरह कैसे करना है, और यहाँ पे और भी जो भी सेटिंग है उसके बारे में भी बताऊंगा। इसलिए आपको इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। तो बस फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। अगर इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है या फिर कोई भी डाउट है तो आपको नीचे कमेंट करके पूछ लेना है। तो चलिए मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।